All the thoughts shared in this video is of the author of the book being taught. I have no intention to insult or hurt anybody's feelings.
Welcome to Syed's Classroom, the step to your dream.
Welcome dear students, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Ancient India का Chapter 20, जो कि है the rise and growth of the Gupta empire. कि गुप्ता एम्पायर कैसे राइज किया, कैसे ग्रोथ किया, कितना ग्रोथ किया और फिर कैसे उसका डिक्लाइन हुआ, किन किन कारणों से उसका पतन हुआ। इस चैप्टर में हम लोगों को जो टॉपिक्स पढ़ना है वो पढ़ना है कि क्या बैकग्राउंड था, कि मतलब गुप्ताज का क्या बैकग्राउंड था, गुप्ता का एम्पायर कैसे खड़ा हुआ। इसके अलावा चंद्रगुप्त 1 का शासनकाल कैसा था, क्या क्या चीज़ें हुई इनमें उनके शासनकाल में, Samudragupta 1 के शासनकाल में क्या क्या हुआ, और फिर हम लोग पढ़ेंगे chandragupta 2 के शासनकाल में क्या हुआ। सबसे आखिरी टॉपिक जो होगा वो होगा हमारा गुप्ता एम्पायर का फॉल कैसे हुआ, किन किन कारणों से हुआ और कब तक, है ना, कब से शुरू हुआ और कब ख़त्म हो गया। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो पहला टॉपिक होगा वो होगा बैकग्राउंड, कि गुप्ता एम्पायर का क्या बैकग्राउंड है। जब मौर्य वंश का पतन हुआ, मौर्य वंश जब ख़त्म हुआ तो उसके बाद कई सारे छोटे छोटे स्टेट्स डेवलप हुए, कई बड़े एम्पायर्स भी डेवलप हुए। इनमें दो इम्पॉर्टेंट है, हम लोगों ने पहले ही पढ़ा है, लेकिन दो इम्पॉर्टेंट है जिसको हम लोग यहाँ दोबारा थोड़ा सा पढ़ेंगे। एक है सतवाहनाज और एक है कुशन। सतवाहनाज जिनका रूल था डेक्कन में और जो साउथ इंडिया है वहाँ पे, और जो कुशन्स थे उनका रूल था नॉर्थ में। तो इन दोनों की वजह से क्या हुआ कि इन दोनों के टाइम में पॉलिटिकल यूनिटी हुआ और ट्रेड करते थे ईस्टर्न रोमन एम्पायर के साथ, बाइजेंटीन एम्पायर जिसको कहते हैं उसके साथ ट्रेड करते थे, तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी भी हुआ। तो इन कारणों की वजह से सतवाहनाज और कुशांस की वजह से डेक्कन और साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया के पार्ट में पॉलिटिकल यूनिटी हुआ। और इसी तरह से हम लोग कह सकते हैं कि सतवाहनाज और कुशांस जो हैं वो स्टेबलाइजिंग फैक्टर्स की तरह काम किए, स्थिरता लाए। स्थिरता नहीं आती तो क्या होता कि एक बड़े एम्पायर का संगठन होना बहुत मुश्किल था। अब कुशन का जब एंड हुआ, पतन हुआ 3rd century AD के अराउंड, है ना, जिसके बीच में उनका पतन हो जाता है। पतन होने के बाद कुशन के ही रूइंस पे जो है गुप्ता एम्पायर खड़ा होता है। ये कैसे पता चलता है कि हम लोग कई जगह पे देखते हैं एक्सकेवेशन में कि गुप्ता एम्पायर जो लेयर में गुप्ता एम्पायर के टूल्स हैं, वेपन्स हैं, जस्ट उसके बाद वाला ही जो लेयर है, जस्ट उसके बाद वाला वो गुप्ता एम्पायर का है। तो कह सकते हैं कि कुशन्स ख़त्म हुए, गुप्ता स्टार्ट हो गया, कई जगहों पे ये देखने को मिला है। तो अब जब गुप्ता एम्पायर का कह सकते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट हुआ, तो उसके बाद जो फॉर्मर डोमिनियंस थे सतवाहनाज के और कुशन्स के, वहाँ तक इनका राज फैल गया। और क्योंकि गुप्ता हैं और हम लोग जानते हैं आजकल जो हमारे सोसाइटी में जो गुप्ताज हैं वो भी वैश्या ओरिजिन के हैं, तो ये भी गुप्ता को माना जाता है कि वो वैश्या ओरिजिन के थे।
अब गुप्ता एम्पायर की वजह से क्या हुआ, इस एम्पायर की वजह से जो नॉर्थ इंडिया का पार्ट है वहाँ पॉलिटिकल यूनिटी आया। कब से कब तक? 335 AD से 455 AD तक पॉलिटिकल यूनिटी रहा। इस बीच बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ है, हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में कि गुप्ता एम्पायर को गोल्डन एज हम लोग कहते हैं, गोल्डन एरा कहते हैं एंशिएंट इंडिया का, क्यों कहते हैं वो नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो गुप्ताज का जो ओरिजिनल किंगडम था वो बिहार और यूपी का ही पार्ट उसके अंदर आता था। थर्ड सेंचुरी के एंड तक आते आते गुप्ताज जो थे वो यूपी और बिहार पे ही रूल कर रहे थे। यूपी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, यूपी उनका पॉलिटिकल कह सकते हैं कि उस रीजन में पॉलिटिकल सेंटर था उनका, बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि ज़्यादातर जो हम लोगों को गुप्ता कॉइन्स मिले हैं, शुरू के कॉइन्स जो मिले हैं और जो इंस्क्रिप्शंस मिले हैं वो इसी स्टेट में मिले हैं। तो हम ये कहते हैं कि यूपी जो था उनका बहुत इंपॉर्टेंट रीजन था गुप्ता एम्पायर का, और उनका जो पॉलिटिकल सेंटर था, सेंटर ऑफ पावर था, वो prayag था, जो कि मॉडर्न आज के ज़माने में जिसको हम लोग इलाहाबाद कहते हैं <clears throat> sorry, जिसका नाम बदल के प्रयागराज हो गया है। तो इलाहाबाद के ही बगल में थोड़ी दूरी पे एंशिएंट सिटी है prayag का। जैसे कि हम लोग इस मैप में देख रहे हैं, ये उनका अर्ली किंगडम है जो कि चंद्रगुप्त 1 के अंदर है, और Samudragupta के आते ही एक्सपेंशन देखिए कहाँ तक हो गया, यहाँ तक एक्सपेंशन फैल गया है। और जो chandragupta 2 हैं उनके रेन में एक्सपेंशन यहाँ तक हो गया। तो ओवरऑल इतना बड़ा एम्पायर था, क्या कह सकते हैं, गुप्ता एम्पायर। खैर, अब एक चीज़ याद रखिएगा कि कुशांस के एज में ही जो रथ था, चैरियट्स था और जो वॉर एलिफेंट्स थे, उनका प्रभाव कम हो गया था युद्ध स्थल से, है ना। तो उनका प्रभाव कम होने की वजह से उनका जगह कौन ले लिया, तो घुड़सवार ले लिए, कैवलरी ले लिया, हॉर्समैनशिप ज़्यादा प्रमोट हो गया। तो हॉर्समैन जितना बढ़िया किसी किंगडम के पास होगा इस टाइम पे, उतना ज़्यादा उनका टेरिटोरियल एक्सपेंशन होगा। तो गुप्ताज के एक्सपेंशन का भी यही कारण था कि जो हॉर्समैन है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट प्ले किए गुप्ताज के रेन में, क्योंकि उनके कई सारे कॉइन्स में हम लोगों को घुड़सवार देखने को मिलते हैं। बहुत सारे जो राजा थे, हालांकि ऐसा नहीं है कि कह सकते हैं कि रथ का प्रभाव ख़त्म हो गया तो कोई रथ ही नहीं चला था। बहुत सारे गुप्ता के जो रूलर्स थे, किंग्स थे, वो बहुत ही एक्सीलेंट और अनराइवल्ड चैरियट वॉरियर्स थे, रथ योद्धा थे। लेकिन फिर भी हॉर्सेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और हॉर्सेज ही जो है मिलिट्री का बेसिक स्ट्रेंथ था। इनका जो सेंटर था, कह सकते हैं कि सारे काम का होने वाला जो सेंटर था वो मध्य देश था। मध्य देश जो यूपी और बिहार का रीजन है ना, उसको कहते हैं। और हम लोगों को पता है कि यहाँ पे गंगा नदी है, गैंजीज रिवर है, जिसकी वजह से इस जगह का जो लैंड है वो बहुत ही फर्टाइल है, बहुत ही उपजाऊ है।
गुप्ताज का जो रूल था वो anuganga के ऊपर था। anuganga जो रीजन है वो कह सकते हैं मिड गंगेटिक बेसिन या गंगा नदी के किनारे किनारे वाला रीजन जो है यूपी और बिहार का, वो रीजन था, वहाँ पे उनका रूल था। इसके अलावा prayag में उनका रूल था, पहले ही बता दिया prayag जो है वो मॉडर्न इलाहाबाद है। इसके अलावा साकेत जो कि अयोध्या का रीजन था और मगध जो कि बिहार का रीजन है, यहाँ तक इनका रूल था। तो ऐसा है कि जो गुप्ताज थे, गुप्ताज का रूल सेंट्रल इंडिया पे भी था और यूपी बिहार के रीजन पे भी था। तो वो लोग जो हैं, जो रिच आयरन डिपॉजिट्स हैं, I am sorry, जो रिच आयरन और उसके डिपॉजिट्स हैं सेंट्रल इंडिया में और झारखंड के रीजन में, I am sorry यहाँ पे एक टाइपो है, टाइपिंग एरर हो गया है <clears throat> खैर, तो उन्होंने इन रिच आयरन और उसके डिपॉजिट को बहुत अच्छे से एक्सप्लॉइट किया और अपने लिए कई सारे आयरन टूल्स और वेपन्स बनाए और इसी वजह से उनका जो है डेवलपमेंट हुआ, मिलिट्री भी उनकी स्ट्रांग हुई और एक्सपेंशन हुआ। तो जैसे कि मैंने पहले कहा, कुशन पावर जो है वो कह सकते हैं कि थर्ड सेंचुरी के मिडिल में आते आते तक में ख़त्म हो गया। तो ये अराउंड 230 AD के अराउंड कुशन का जो पावर है वो ख़त्म हो गया और उनका एक बड़ा सा पार्ट जो है सेंट्रल इंडिया का उन पर रूल हो गया। उनके जो किंग्समैन, पॉसिबल किंग्समैन थे, उन्हीं के कह सकते हैं रॉयल फैमिली से बिलोंग करने वाले, जिनको murundas कहते हैं, उनके अंदर आ गया वो रूल। अब क्या हुआ कि murundas जो है वो 250 AD तक रूल किए और उसके 20 से 25 साल के बाद अराउंड 275 AD में गुप्ता डायनेस्टी पावर में आ गया। कई जगह पे ये भी कहा जाता है, ऐसा भी माना जाता है कि जो गुप्ताज थे वो कुशन्स के ही फ्यूडेटरीज थे, मतलब कुशन के अंदर ही अधीन ही वो रहते थे। और जब कुशन का पावर ख़त्म हो गया, कुशन धीरे धीरे वैनिश कर गए, तब जाके गुप्ताज जो हैं वो अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित किए। तो कई जगह पे ये भी कहा जाता है, जो भी हम लोगों को साइट्स में जो भी कह सकते हैं कि जो इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, जो भी हम लोगों को एविडेंस मिला, उससे थोड़ा बहुत ये भी रिलेट करता है। तो कई हिस्टोरियंस का ऐसा भी मानना है। अब हम लोग पढ़ेंगे गुप्ता एम्पायर के जो पहले रूलर थे चंद्रगुप्त I, जिनका जो रेन था, रूल था, वो 319 AD से 335 AD तक रहा। चंद्रगुप्त जो थे, चंद्रगुप्त I, वो सबसे सबसे इम्पोर्टेंट तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट राजाओं में से एक, क्योंकि इन्होंने ही जो गुप्ता साम्राज्य है उसकी स्थापना की। अब चंद्रगुप्त I जो थे, याद रखिएगा, ये वैश्या ओरिजिन से हैं। वैश्या ओरिजिन, उस ज़माने में वैश्या ओरिजिन का एक रूलर होना कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ही एक्सेप्ट नहीं था लोगों को। तो चंद्रगुप्त I ने क्या किया कि उन्होंने लिच्छवी प्रिंसेस से शादी कर ली, जो कि कह सकते हैं कि मोस्ट प्रोबेबली नेपाल से होंगी। अब लिच्छवी क्या थे? लिच्छवी क्षत्र क्लैन से बिलोंग करते थे। अब क्षत्र को ही तो रूल करने का आदेश है, कह सकते हैं कि उनको अलाउड है। तो जैसे ही इनकी शादी जो है लिच्छवी प्रिंसेस से हुई, अब इनका क्या हो गया, इनका जो राज था वो और स्ट्रांग हो गया। <clears throat> इनका प्रेस्टीज बढ़ गया और इसी तरीके से गुप्ता एरा का स्टार्ट हुआ 319 से 320 AD में, जो कहा जाता है कि जो चंद्रगुप्त थे वो इसी टाइम पे थ्रोन पे बैठे, सिंहासन पे बैठे। अब देखिए यहाँ पर एक इमेज है, एक कॉइन है, चंद्रगुप्त 1 का कॉइन है, गोल्ड कॉइन। इसमें यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि एक राजा है जो कि <clears throat> चंद्रगुप्त 1 है, वो अपनी रानी Kumaradevi के साथ यहाँ पे इसमें इनग्रेव्ड है, ये दिख रहा है इस कॉइन में हम लोगों को दिख रहा है। अब हम लोग पढ़ेंगे जो सेकंड रूलर हैं गुप्ता एम्पायर के, Samudragupta, जिनका जो रूल है वो 335 AD से चंद्रगुप्त 1 के बाद, है ना, 380 AD तक रहा। बहुत इंपॉर्टेंट राजा हैं ये गुप्ता एम्पायर के, कह सकते हैं कि सबसे इम्पॉर्टेंट है क्योंकि सबसे ज़्यादा एक्सपेंशन, टेरिटोरियल एक्सपेंशन, है ना, राज्य को बढ़ाने का काम इन्होंने किया है। तो गुप्ता जो साम्राज्य था उसका जो एक्सपेंशन है वो इनॉर्मसली चंद्रगुप्ता के बेटे और उनके सक्सेसर Samudragupta ने किया। Samudragupta जो थे वो अशोका के एकदम अपोजिट थे। हम लोग देखते हैं कि कलिंगा वार के बाद जो अशोका थे उन्होंने एक पॉलिसी अपना लिया जो पीस और नॉन एग्रेशन का था, है ना, कि मतलब शांति और अहिंसा का पॉलिसी को अपना लिया, जबकि Samudragupta इसके उल्टा कर रहे थे। Samudragupta जो थे वो उनको वायलेंस और कॉन्क्वेस्ट में मज़ा आता था, तो वो ताकत दिखा करके जीतते थे और मार्केट में थोड़ा उनको ज़्यादा कह सकते हैं कि गौरव फील करते थे, प्राउड फील करते थे। उनके जो कोर्ट पोएट थे <clears throat> Harishena, उन्होंने बहुत ही कह सकते हैं कि ग्लोरियस वे में उनके कॉन्क्वेस्ट को, उनके मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट को, उनकी जीत को लिखा है, इंस्क्रिप्शन इंस्क्राइब किया है। और वो इंस्क्रिप्शन जो है वो इलाहाबाद का जो पिलर है, अशोकन पिलर, याद होगा आपको, अशोका का पिलर है इलाहाबाद में, उस पर उन्होंने इनग्रेव करवाया। तो अब अशोकन पिलर जो है इलाहाबाद का, उसमें सम्राट अशोक का भी इंस्क्रिप्शन है और Samudragupta के द्वारा लिखवाया भी इंस्क्रिप्शन है, जिसमें वो बताते हैं, Harishena बताते हैं कि Samudragupta ने किस किस तरीके से किन किन राजाओं को हराया और कैसे कैसे लोगों को हराया और किस तरीके से कितना बड़ा राज्य अपने अंदर अपने अधीन लिया। तो जो भी प्लेसेस, जो भी कंट्रीज़ उन्होंने जीता, Samudragupta ने जीता, उनको हम लोग 5 ग्रुप में बांट सकते हैं। पहला ग्रुप जो है उनमें वो राजाओं का जिक्र है जो कि गंगा यमुना दोआब पे रूल कर रहे थे। तो Samudragupta ने क्या किया कि गंगा यमुना दोआब के जितने भी छोटे छोटे स्टेट्स थे उनके राजाओं को हराया और ये रीजन जो है गुप्ता एम्पायर के अधीन कर लिया। गंगा जमुना दोआब का जो रीजन है वो बहुत फर्टाइल रीजन है, मोस्ट फर्टाइल रीजन है नॉर्थ इंडिया का। तो ये अधीन आते ही टैक्स बढ़ जाएगा, रेवेन्यू बढ़ जाएगा, रेवेन्यू बढ़ते ही इकोनॉमी बढ़ेगी और फिर एक बढ़िया मिलिट्री सपोर्ट हो सकता है।
तो दूसरा जो ग्रुप है वो ईस्टर्न हिमालयन जो स्टेट्स हैं उनके रूलर्स हैं, और कुछ फ्रंटियर स्टेट्स हैं जैसे कि नेपाल, असम और बंगाल, है ना, उनके रूलर्स को हराया। और कुछ मौर्य वंश के ख़त्म, सॉरी मौर्य साम्राज्य के ख़त्म होने के बाद पंजाब के रीजन में छोटे छोटे रिपब्लिक्स, है ना, डेवलप कर गए थे, तो उनको, उनके राजा को भी हरा करके उन रिपब्लिक्स को भी ख़त्म करके ये सारा का सारा रीजन अपने अधीन ले लिया। तीसरा जो ग्रुप है वो फॉरेस्ट किंगडम्स का है, जिसको हम लोग अतविका राज कहते हैं, जो कि विंध्या जो रीजन है ना, वहाँ पे कहते हैं कि इस्टेब्लिश था, तो उनके भी राजाओं को हराया और फिर इस ये सारा रीजन भी अपने कंट्रोल में लिया। चौथा ग्रुप जो है वो 12 राजाओं के द्वारा रूल किया जाने वाला एरिया, जो कि ईस्टर्न डेक्कन और साउथ इंडिया का पार्ट है, उसमें कह सकते हैं कि वहाँ पे 12 रूलर्स रूल कर रहे थे, उन सबको हराया। और यहाँ ही नहीं बल्कि तमिलनाडु का जो कांची का जो टाउन है वहाँ तक इनका जो है रूल इस्टेब्लिश हुआ था। और जो पल्लवाज थे, पल्लवाज को भी ये हरा करके अपने अधीन कर लिए थे। जो फिफ्थ ग्रुप है वो फिफ्थ ग्रुप में हम लोग शाकाज और कुशंस को देखते हैं, देखते हैं कि शाकाज और कुशंस को इन्होंने हराया। अब ये शाकाज और कुशंस जो है नॉर्थ इंडिया के नहीं, बल्कि ये वो शाकाज और कुशंस हैं जो बच गए हैं और अफगानिस्तान के पार्ट्स में रूल कर रहे हैं, तो उनको हराया और एक मेजर पार्ट अफगानिस्तान का भी अपने अंदर अपने कंट्रोल में लिया, जो कि हम लोगों ने मैप में देखा है। एक चाइनीज़ सोर्स से हम लोगों को पता चलता है कि एक राजा है महावर्मन, जो कि श्रीलंका के राजा हैं, उन्होंने अपना एम्बेसडर भेजा Samudragupta के पास और उनसे इजाज़त मांगा कि हम गया में एक बुद्धिस्ट टेम्पल खोलना चाहते हैं। Samudragupta ने इजाज़त दिया और वो कह सकते हैं कि उसने यहाँ पर बुद्धिस्ट टेम्पल खड़ा किया। तो ये दिखा रहा है, देखिए अब मैंने ये बात क्यों की, यहाँ पे मैंने ये बात लिखी है क्यों, इसकी ज़रूरत क्या थी। ये आपको दिखा रहा है कि श्रीलंका इतना दूर है, फिर भी उनको एक बुद्धिस्ट टेम्पल बनाने के लिए Samudragupta की इजाज़त मांगनी पड़ रही है। तो दिखा रहा है कि कितने स्ट्रॉन्ग, कितने पावरफुल राजा थे। कहा जाता है कि Samudragupta जो थे वो उन्होंने कभी हार देखा ही नहीं, कभी हार देखा ही नहीं, इसलिए उनको एक टाइटल भी पड़ा जिसको कहते हैं the Napoleon of India, India के नेपोलियन। तो याद रखिएगा, बहुत फेमस टाइटल है जो दिया जाता है। ये उनको उस टाइम में नहीं दिया गया, ये अभी हम लोग टाइम अब अभी देते हैं, क्योंकि नेपोलियन जो है वो ऑब्वियसली बाद के रूलर हैं फ्रांस में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किस राजा को Napoleon of India कहा जाता है। तो Samudragupta ऑफ गुप्ता एम्पायर को ही Napoleon of India कहा जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे चंद्रगुप्त 2 के बारे में, जो कि Samudragupta के सक्सेसर थे। उनका जो रूल था वो 380 AD, जो कि Samudragupta का एंड है, है ना, Samudragupta के रूल का। तो 380 AD से लेकर के 412 AD तक उनका रूल रहा। और इनका रूल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चंद्रगुप्त 2 के ही शासनकाल में गुप्ता एम्पायर का सबसे बड़ा रीजन जो है वो देखने को मिलता है। सबसे बड़ा रीजन पे चंद्रगुप्त 2 ही रूल किए थे।
तो चंद्रगुप्त 1 ने जितना ऑक्यूपाई किया, उसके बाद Samudragupta ने जितना ऑक्यूपाई किया और chandragupta 2 ने जो ऑक्यूपाई किया, ये तीनों रीजन मिला करके सिर्फ और सिर्फ इनका रूल था। तो बहुत इंपॉर्टेंट राजा हैं। इन्होंने अब देखिए, इन्होंने जो एक्सपेंशन किया, जो भी मिलिट्री एक्सपेंशन किया, वो दो तरीके से किया। एक तो मिलिट्री इन्वॉल्व करके, मतलब जीत करके राजाओं को हरा हरा करके, और दूसरा मैरिज अलायंस, ठीक है, शादी कर करके उससे संधि बना बना के अलायंस करवा करवा के अपने पोजीशन को और स्ट्रॉन्ग किया, अपना रूल को और बढ़ाया। जैसे कि चंद्रगुप्त की जो बेटी थी, उन्होंने अपनी बेटी प्रभावती की शादी जो है वकाटका प्रिंस ना, वकाटका के जो राजकुमार थे उनसे की, और वो जो राजकुमार थे वो ब्राह्मण कास्ट के थे और उनका रूल सेंट्रल इंडिया में था। तो अब जैसे ये संधि हुआ तो सेंट्रल एरिया तक इनका, सेंट्रल इंडिया तक इनका इफेक्ट क्या कह सकते हैं कि प्रभाव इनका, मतलब सेंट्रल इंडिया भी इनके प्रभाव के अंदर आया। और हुआ क्या कि कुछ साल बाद प्रिंस भी मर गए। जो प्रिंस थे वकाटका के, वो उनका डेथ हो गया। जैसे ही डेथ हुआ और उनके जो बेटे थे वो बहुत ही छोटे थे, तो हम लोग जानते हैं कि जैसे ही जो राजा है अगर वो चला जाता है और उसका जो आयर है कम एज का है, तो वो राजा घोषित तो हो जाता है, लेकिन राज एक्चुअली में कौन कर रहा होता है, जैसे उनके करीबी मिनिस्टर कर रहे होते हैं, या अगर माँ है तो माँ कर रही होती है। तो यहाँ भी क्या हुआ कि प्रिंस के मौत के बाद जो प्रभावती हैं उनका रूल स्टार्ट हो गया, इनडायरेक्ट रूल। अब प्रभावती जो थी वो चंद्रगुप्त की बेटी थी। चंद्रगुप्त इस तरीके से क्या हुआ कि प्रभावती ने अपने फादर के ही इंटरेस्ट को प्रमोट किया और इस तरीके से chandragupta 2 का जो है इनडायरेक्ट कंट्रोल हो गया पूरे के पूरे सेंट्रल इंडिया पे, जो कि वकाटका किंगडम था। अब इससे क्या हुआ कि इसकी वजह से उनको मथुरा को जीतने में आसानी हुई। मथुरा को जीतने के बाद कुशंस को हराया और मथुरा को जीता, बचे हुए जो कुशंस होंगे उनको हराया और मथुरा को जीता। और यहाँ से जो है एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉन्क्वेस्ट उन्होंने किया, वो था वेस्टर्न मालवा का रीजन और गुजरात का रीजन, वो भी शाकाज को हरा करके, जो शाका क्षत्रपाज थे उनको हरा करके वेस्टर्न मालवा और गुजरात को जीत लिया। अब याद रखिएगा कि जो मालवा का जो जीत है, मालवा की जीत मिलते ही जो चंद्रगुप्त थे उनका कंट्रोल कहाँ हो गया, वेस्टर्न सी कोस्ट पे हो गया। वेस्टर्न सी कोस्ट क्या है, ट्रेड रूट था, है ना। ये जो कोस्ट है यहाँ पे बहुत सारे पोर्ट्स हैं जहाँ से ट्रेड होता था, है ना। जो रोमन एम्पायर था, बाइजेंटाइन एम्पायर, वहाँ से ट्रेड होता था। तो जैसे ही यहाँ पे रूल हुआ, बस ट्रेड इनके अधीन आ गया, और ट्रेड इनके अधीन आते ही फाइनेंशियल प्रॉस्पेरिटी आया इस मालवा में। अब मालवा में प्रॉस्पेरिटी आने की वजह से जो इनका मतलब मालवा का जो चीफ सिटी था उज्जैन ना, वो प्रॉस्परस हो गया। और इसी कारण से चंद्रगुप्त 2 जो है उन्होंने अपना जो उज्जैन है उसको अपना सेकेंड कैपिटल घोषित किया।
अब यहाँ पे एक अलग बात हम बताना चाहेंगे, जैसे कि हम लोग देखे हैं कुतुब मीनार में एक आयरन पिलर है, है ना। तो कुतुब मीनार में जो आयरन पिलर है उस आयरन पिलर पे एक राजा के बारे में कहा गया है जिनका नाम चंद्रा है, और बहुत ही ग्लोरीफाई किया गया उस इंस्क्रिप्शन में कि जो चंद्रा राजा हैं, है ना, उनका जो रूल है उन्होंने नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया से लेकर के बंगाल के एक अच्छे खासे हिस्से तक उनका रूल इस्टेब्लिश हुआ। हालांकि इसमें इंस्क्रिप्शंस में अगर अच्छे से हम डिटेल वाइज जाएँ तो बहुत लंबा चौड़ा कह सकते हैं कि फेंका गया है, एग्जैजरेटेड बहुत है ज़्यादा, मतलब फैक्ट्स को थोड़ा और बड़ा चाह करके लिख दिया गया। हालांकि बहुत बड़ा रूल तो नहीं था गुप्ता एम्पायर का, लेकिन हाँ, और मोस्ट प्रोबेबली ये जो चंद्रा जो राजा के बारे में कहा जा रहा है ये चंद्रगुप्त 2 होंगे, ना कि चंद्रगुप्त 1, क्योंकि चंद्रगुप्त 1 का रूल बहुत बड़े एरिया पे नहीं था। तो चंद्रगुप्त मोस्ट प्रोबेबली ये चंद्रगुप्त 2 ही होंगे गुप्ता एम्पायर के। अब चंद्रगुप्त 2 जो है, जब उन्होंने मालवा में शाकाज को हराया तो आपको याद होगा शाकाज को हराने वाले एक और राजा थे जो कि ना 58 से 57 BC में उज्जैन के रूलर थे, विक्रमादित्य, है ना, मैंने पहले पढ़ा है। विक्रमादित्य ने शाकाज को हराया था और उसके बाद से जब भी कोई राजा जो है बहुत कह सकते हैं कि बड़ा कॉन्क्वेस्ट, बड़ा जीत हासिल करता था तो अपने नाम पे एक उपाधि जोड़ लेता था, विक्रमादित्य। तो चंद्रगुप्त 2 जो थे उन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि कह सकते हैं कि ली, ये दिखाने के लिए कि उन्होंने शाकाज को हराया है। चंद्रगुप्त 2 का जो कोर्ट है बहुत फेमस था, उनका जो दरबार था बहुत फेमस था, क्योंकि नवरत्न की बात होती है। जैसे अकबर के कोर्ट में दरबार में नवरत्न थे, तो वैसे ही चंद्रगुप्त 2 के भी दरबार में नवरत्न थे, जिसमें से दो बहुत इंपॉर्टेंट नाम यहाँ पे लिख दिया गया है, जैसे कि kalidas और Amarasimha. Amarasimha और kalidas सब जानते होंगे, हम लोग सब जानते होंगे, क्योंकि हम लोगों ने इनके स्टोरीज़ या पोएम किसी न किसी फॉर्म में, ड्रामा किसी न किसी फॉर्म में हम लोगों ने इनके लिखे हुए बातों को पढ़ा है। ये स्कॉलर्स थे। नवरत्न में से दो यहाँ पे लिखे हुए हैं, बाकी सात आप चाहें तो गूगल पे भी पढ़ सकते हैं, हालांकि यहाँ पे ज़्यादा कोई इम्पोर्टेंट नहीं है, वो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो उज्जैन में इनका जो सेकंड कैपिटल उज्जैन था, वहाँ का जो इनका कोर्ट था उसमें ये दो नवरत्न में से ये दो इम्पोर्टेंट थे। चंद्रगुप्त का ही शासनकाल था जब चाइनीज़ पिलग्रिम जो है, जो तीर्थ यात्री था चाइनीज़ फाहियान, है ना, वो आया था इन्हीं के शासनकाल में अराउंड 399 से 414 AD के। ये इंडिया को विज़िट किया इनके शासनकाल में और बहुत अच्छे तरीके से यहाँ के लोगों की लाइफ, यहाँ के टाउन्स, यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम, मिलिट्री सिस्टम, यहाँ का टैक्सेशन सिस्टम, हर चीज़ के बारे में गुप्ता एम्पायर के बारे में लिखा। और यहीं से हम लोगों को गुप्ता एम्पायर के एडमिनिस्ट्रेशन और बाकी सारी चीज़ों के बारे में बहुत डिटेल्ड तरीके से हम लोगों को पता चलता है।
कहा जाता है कि फाहियान जो है यहाँ से बहुत सारे बुद्ध की मूर्ति और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें लेके जा रहे थे और बहुत सारा जो इंडियन कह सकते हैं कि उस टाइम का जो कल्चर था उसके बारे में लिखी हुई मैन्युस्क्रिप्ट थे वो लेके जा रहे थे वापस चाइना। बीच में स्टॉर्म आ गया, स्टॉर्म आने की वजह से एक बड़ा हिस्सा उनको समुंदर में फेंकना पड़ गया इसका। फिर भी तो सोचिए अगर वो सब नहीं फेंकना पड़ता तो अभी कितना बड़ा हम लोगों को कह सकते हैं कि कल्चरली रिच गुप्ता एम्पायर पढ़ने को शायद मिलता। खैर, अब हम लोग पढ़ेंगे fall of the Gupta empire, Gupta empire का पतन कैसे हुआ। चंद्रगुप्त 2 के जो सक्सेसर थे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थे और 5th century के मिडिल में ही, सेकेंड हाफ में 5th century के हुनाज का अटैक सेंट्रल एशिया से स्टार्ट हो गया। सेंट्रल एशिया के एक ट्राइब थे हुनाज, उनका अटैक इंडिया की तरफ स्टार्ट हो गया और चंद्रगुप्त 2 के सक्सेसर जो थे वो इस इन्वेजन को बहुत अच्छे तरीके से झेल नहीं पाए। हालांकि शुरू शुरू में जो उनके सक्सेसर थे चंद्रगुप्त 2 के सक्सेसर Skandagupta, कह सकते हैं कि लास्ट इंपॉर्टेंट राजा हो, इन्हीं को मानते हैं, है ना, गुप्ता एम्पायर के। इन्होंने जो है कई सारे इफेक्टिव मेजर्स लिए और हुनाज के मार्च को इंडिया में रोका। लेकिन इनके जो सक्सेसर्स थे वो वीक है ना, वो बहुत कमज़ोर थे और हुनाज जो थे बहुत अच्छे घुड़सवार थे, एक्सेल्ड इन हॉर्समैनशिप, और इसी कारण से उनका राज ईरान में भी इस्टेब्लिश हुआ और इंडिया में भी इस्टेब्लिश हुआ। तो वीक गुप्ता रूलर्स की वजह से इंडिया में इन्वेजन हुआ और 485 AD आते आते तक जो हुनाज जो थे वो ईस्टर्न मालवा का रीजन जीत जाते हैं। इसके अलावा सेंट्रल इंडिया का रीजन जीत जाते हैं, एक बहुत बड़ा पार्ट जीत जाते हैं। इसके अलावा पंजाब और राजस्थान का भी रीजन जो है वो जीत लेते हैं गुप्ताज से। अब ऐसा भी नहीं कि जो हुनाज थे उनका रूल कई सालों कई सदियों तक चला, ऐसा नहीं है। मालवा की एक फ्यूडेटरी फैमिली थी औलिकारा, उन्हीं से एक राजा बिलोंग करते थे Yashodharman. Yashodharman जो राजा थे उन्होंने हुनाज को हराया और हराने के बाद अपना कह सकते हैं कि गुप्ताज अथॉरिटी को चैलेंज किया और चैलेंज करने के बाद अराउंड 532 AD में पिलर ऑफ विक्ट्री जो है खड़ा कर दिया उन्होंने कि हाँ अब पूरे के पूरे नॉर्दर्न इंडिया का जो राजा है वो मैं ही हूँ, गुप्ताज नहीं है। तो कह सकते हैं कि गुप्ताज के रूल को एक बहुत बड़ा झटका इन्होंने दिया। हालांकि Yashodharman का भी रूल जो है कई सालों नहीं चला, बहुत शॉर्ट लिव्ड था उनका राज, लेकिन ये शॉर्ट लिव्ड था लेकिन बहुत असरदार था। गुप्ताज कह सकते हैं कि गुप्ता एम्पायर को एकदम तोड़ दिया, ख़त्म कर दिया, उनका वैल्यू ख़त्म हो गया। अब गुप्ता एम्पायर का वैल्यू इतना पे नहीं रुका कि ऐसा नहीं कि Yashodharman के बाद गुप्ताज फिर से आ गए, नहीं, बल्कि अब जैसे ही Yashodharman ने अपना रूल इस्टेब्लिश कर दिया, गुप्ताज को ठेंगा दिखा दिया, थम्स डाउन, तो इसकी वजह से क्या हुआ कि जो छोटे छोटे फेडरेटरीज थे गुप्ताज के, वो अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिए। और क्योंकि गुप्ताज के जो रूलर्स थे वो वीक थे बाद के, तो वो इन फेडरेटरीज को वापस अपने अधीन ला भी नहीं पाए। हम लोग देखते हैं जो लेट गुप्ताज हैं, बाद के जो गुप्ताज हैं, उनका रूल जो है वो मगध तक ही सीमित रह गया। वो मगध भी कंप्लीट बिहार नहीं है ना, बिहार का सिर्फ और सिर्फ मगध वाला रीजन छोटा सा कह सकते हैं, पाटलिपुत्र के आसपास के रीजन पे इनका रूल रहा। और इन्हीं के साथ साथ एक और एम्पायर कह सकते हैं कि एम्पायर खड़ा हुआ जो कि है ना Maukharis का एम्पायर था। उनका रूल बिहार और यूपी में भी इस्टेब्लिश हुआ और उनका जो कैपिटल था वो कन्नौज था। तो कह सकते हैं कि गुप्ताज के बगल में ही एक दूसरा एम्पायर खड़ा हुआ। 550 AD आते आते तक, है ना, 550 कह सकते हैं कि इस AD आते आते तक बिहार और यूपी भी छिन गया गुप्ताज से, गुप्ता के हाथ से ये दोनों भी निकल गया। जो वल्लभी के जो रूलर्स थे, है ना, उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर लिया और गुजरात और वेस्टर्न मालवा का रीजन गुप्ताज से छीन लिया। मतलब गुप्ताज के अधीन था भी नहीं वैसे, लेकिन फ्यूडेटरी रूल तो एक तरह से एस्टेब्लिश था, तो गुजरात और वेस्टर्न मालवा पूरा का पूरा इनसे छीन लिया गया। ये Skandagupta के बाद हुआ, क्योंकि Skandagupta तक हम देखते हैं कि गुप्ता एम्पायर टूटा, लेकिन बहुत ज़्यादा ड्रामेट कह सकते हैं कि ड्रेस्टिक जो डिक्लाइन है वो देखने को नहीं मिलता है। Skandagupta के बाद जो कि अराउंड 467 AD कह सकते हैं कि उसके अराउंड जो है गुप्ता एम्पायर कई सारे टुकड़ों में बढ़ गया। और Skandagupta के रूल के बाद हम लोगों को मालवा के रीजन में, जो वेस्टर्न मालवा और जो सौराष्ट्र का रीजन है, है ना, इस पूरे रीजन में बहुत मुश्किल से बहुत कम ही हम लोगों को गुप्ता के कॉइन्स और इंस्क्रिप्शंस देखने को मिलते हैं, जो कि ये सजेस्ट करता है कि Skandagupta के बाद यहाँ पे जो गुप्ता का रूल था वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका था। जैसे ही वेस्टर्न इंडिया, ये जो वेस्टर्न कोस्ट वाला रीजन सब है, ये गुप्ताज के हाथ से गया तो ट्रेड और कॉमर्स भी चला गया। तो जैसे ही ट्रेड और कॉमर्स जा गया तो हुआ क्या कि इकोनॉमिकली लंगड़े लूले हो गए, वो क्रिपल हो गए, इकोनॉमिकली क्रिपल हो गए। और वो ये हुआ कब, तो 5th century के, है ना, एंड तक आते आते वो पूरे के पूरे फाइनेंशियली इकोनॉमिकली क्रिपल्ड हो गए। इतना ऐसा भी नहीं कि सिर्फ यही एक कारण था, इसके अलावा बहुत सारे और कारण थे। जैसे कि नॉर्थ इंडिया में क्या हुआ कि जो थनेसर के जो राजा थे, प्रिंसेस थे, उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित किया और हरियाणा का रीजन जो है उन्होंने ऑक्यूपाई कर लिया और धीरे धीरे वो कन्नौज तक अपना पावर इस्टेब्लिश कर लिए। इसके अलावा इकोनॉमिकली क्रिपल्ड होने के बावजूद ये जो लैंड ग्रांट्स देने का जो प्रैक्टिस था वो कंटिन्यू रहा, कि मतलब किसी को ज़मीन दे दिया गया। जैसे मान लीजिए कोई प्रीस्ट है, उससे उसके सर्विस से खुश हुए तो उनको ज़मीन दे दिया गया। अब होता क्या है कि ज़मीन जब लैंड ग्रांट्स पड़ते हैं तो उन पे टैक्स का अधिकार छिन जाता है, मतलब राजा उस ज़मीन से अब टैक्स नहीं वसूल सकता, जिसको दिया वो वसूलेगा। तो इसकी वजह से हुआ क्या कि जो रॉयल रेवेन्यूज़ था उसमें रिडक्शन आ गया, कमी आ गया। हम लोग देखते हैं कि कई सारा जो गिल्ड्स हैं, अब देखिए जैसे ही डिक्लाइन आएगा ट्रेड में तो डिमांड में भी डिक्लाइन आएगा। जैसे कि हम लोग एक एग्जांपल देखते हैं कि सिल्क वीवर्स जो गिल्ड था, है ना, गिल्ड हम लोग जानते हैं ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन, सिल्क वीवर्स का रेशम के काम करने वाला जो वालों का जो ऑर्गेनाइजेशन था, उनमें से एक बड़ा हिस्सा जो है, या कह लें कंप्लीट जो वो गिल्ड था, वो जो है माइग्रेट कर गया, शहर छोड़ करके दूसरे छोटे छोटे जगहों पे जाकर बस गया और सिल्क वीविंग को छोड़ दिया, रेशम को बुनना छोड़ दिया और दूसरे छोटे छोटे नॉन प्रोडक्टिव प्रोफेशंस को अपना लिया। ये बताता है कि मतलब जो गुड्स का डिमांड था, जो क्राफ्ट्स का डिमांड था, वो किस तरीके से कम हो गया क्योंकि ट्रेड ख़त्म हो गया। तो जो 5th century के मिडिल आते आते तक, है ना, 5th century AD के मिडिल आते आते तक जो है गुप्ताज जो हैं, ऐसा देखने को मिलता है कि गुप्ता जो है बहुत बहुत ज़्यादा ही डेस्परेट अटेम्प्ट्स लगाते हैं कि वो लोग अपने मेटल मनी को बचाएं, मनी की वैल्यू को बचाएं, मनी को चलाते रहें, जो उनका गोल्ड करेंसी था उसको मेंटेन करें। अब ये कैसे पॉसिबल था, क्योंकि रिच तो थे नहीं, तो ये पॉसिबल तब हुआ, मतलब इस तरीके से उन्होंने पॉसिबल किया कि जो गोल्ड की क्वालिटी थी, जो प्योर गोल्ड का कंटेंट था, अमाउंट था सिक्के में, उसको कम कर दिया गया। तो जो अमाउंट था, कंटेंट था प्योर गोल्ड का, उसको कम कर दिया, फिर भी मेटल मनी उनका चल नहीं पाया, फेल ही हुआ। तो जो 6th century का मिडिल है उसके आते आते तक जो गुप्ताज का रूल था वो कंप्लीट वैनिश हो गया, कंप्लीटली ख़त्म, ठीक है। लेकिन जो इम्पीरियल रूल था, जो ग्लोरियस रूल था, कह सकते हैं कि ग्लोरी से भरा पड़ा इम्पीरियल रूल था, वो 5th century के मिडिल में ही ख़त्म हो चुका था और गुप्ताज जाके कम्प्लीटली ख़त्म होते हैं 6th century के मिडिल में। मतलब जहाँ पे गुप्ताज का हम लोगों को पूरा पतन देखने को मिल रहा है, उससे 100 साल पहले ही उनका जो है ग्लोरियस रूल ख़त्म हो चुका था। तो खैर इस चैप्टर में इतना ही। हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे इनके अलग अलग डिपार्टमेंट्स को लेकर के क्या साइंस एंड टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट हुआ है ना, और क्यों इनको जो गुप्ता जो पीरियड था, गुप्ता एरा था, उसको हम लोग गोल्डन एरा या गोल्डन एज कहते हैं एंशिएंट इंडिया का। I hope इस चैप्टर में आपको सब समझ में आया हो। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए।
If you learned something, please do like and share this video and subscribe to my channel.